नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Winners Education Point पर। आज का जो हमारा वीडियो है वह आपकी 25 तारीख को होने वाले एग्जाम को ध्यान में रखकर विशेष रूप से बनाया गया है, जिसमें 25 तारीख को होने वाली प्रारंभिक परीक्षा के दोनों एग्जाम से संबंधित निर्देश दिए जाएंगे। ये महत्वपूर्ण निर्देश जिनका आपको एग्जाम में ध्यान रखना है, क्या-क्या गलतियाँ नहीं करना है, कौन-कौन सी सावधानियों का विशेष ध्यान रखना है, यह सब आपको आज की वीडियो में बताया जाएगा। तो आप शांति से हमारे इस वीडियो को देखें और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के द्वारा उपलब्ध आप नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण निर्देश को। परीक्षा हॉल में जो 25 तारीख को एग्जाम होना है, रविवार के दिन आयोजित किया जा रहा है, दो शिफ्टों में एग्जाम होना है, उसी को ध्यान में रखकर निर्देश है। एडमिट कार्ड 12 तारीख से निकलने लगे तो सर्वप्रथम आप अपने एडमिट कार्ड निकलवा लें, उसकी 2-3 फोटो कॉपी करवा के रख लें, आपके लिए वह उपयोगी रहेगा। दोस्तों, परीक्षा हॉल कक्ष में किसी भी प्रकार का संचार उपकरण, मोबाइल, पेजर तथा कैलकुलेटर आदि पूर्णतः प्रतिबंधित है। बाहर एग्जाम सेंटर के बाहर इनको मोबाइल आदि हो, बैग आदि को रखने की व्यवस्था होगी तो आप वहां पर अपना मोबाइल आदि सुरक्षित रूप से रख सकते हैं, परंतु परीक्षा हॉल या कक्ष में न ले जाने के लिए आपको परमिशन नहीं है। परीक्षा हॉल कक्ष में अभ्यर्थी के पास मोबाइल किसी भी प्रकार का संचार उपकरण होने के अनुचित साधन के प्रयोग का प्रकरण दर्ज किया जाएगा। उक्त परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों की परीक्षा पूर्व सघन जांच की जाएगी। इस हेतु अभ्यर्थियों की सूचना हेतु वर्जित वस्तुओं की जानकारी निम्नांकित प्रकाशित की जा रही। कौन-कौन सी वस्तुएं नहीं ले जाना है जो वहां पर वर्जित हैं। परीक्षा में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का प्रयोग रोकने के लिए परीक्षा कक्ष में जूते मोजे पहनकर प्रवेश वर्जित होगा, अर्थात कोई भी अभ्यर्थी जूते मोजे पहनकर ना जाए, परीक्षार्थी चप्पल व सैंडल पहनकर जा सकते हैं। चेहरे को ढककर परीक्षा कक्ष में प्रवेश करना वर्जित होगा, मतलब किसी प्रकार से कोई चुन्नी से, कोई रूमाल से इस प्रकार से यदि मुंह, मुंह ढकेगा तो उसके लिए वर्जित होगा। एसेसरीज जैसे बालों को बांधने का कल्चर, बक्कल, घड़ी, हाथ में पहने जाने वाली मेटलिक चमड़े के बेल्ट, चमड़े के बेल्ट, बैंड आदि, कमर में पहनने वाले बेल्ट, धूप में पहने जाने वाले चश्मे, पर्स, वॉलेट, डोप, टोपी आदि वर्जित है। सिर, नाक, गला, हाथ, पैर, कमर आदि में पहने जाने वाले आभूषण तथा हाथ में बंधे धागे, कलावा, रक्षा सूत्र आदि की सूक्ष्मता से परीक्षण व तलाशी ली जाएगी। अतः उपरोक्त मुख्य जानकारी यह है कि किसी भी अभ्यर्थी को अपने साथ मोबाइल, कैलकुलेटर आदि परीक्षा कक्ष में अंदर ले जाने की परमिशन नहीं होगी। आप बैग लेकर जा सकते हो, सिर्फ परीक्षा सेंटर के बाहर व्यवस्था होगी, वहां पर रख सकते हैं। उसके बाद की दूसरी बात यह है कि आप किसी प्रकार की मतलब जूते पहन कर ना जाए, ना ही मोजे, चप्पल एवं सैंडल पहन कर जा सकते हैं, सिंपल एवं सोवर कपड़ों में जा सकते हैं। और तीसरी मुख्य बात यह है कि आप किसी प्रकार के जो बेल्ट, घड़ी आदि का प्रयोग समुचित मात्रा में देखकर करें और सेंटर तक पहन के जा सकते हैं, फिर अपने बैग में रख सकते हैं। परीक्षा कक्ष में इसके साथ आपको अनुमति नहीं मिलेगी। अब प्रमुख निर्देशों पर चलते हैं। प्रथम सत्र में प्रातः 10 बजे तथा द्वितीय सत्र में दोपहर सवा दो बजे के पश्चात परीक्षा कक्ष में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि प्रारंभिक परीक्षा का पहला सामान्य अध्ययन का जो एग्जाम है वो 10 बजे है, तो यदि आप सेंटर में साढ़े नौ तक आपको परीक्षा कक्ष के अंदर पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि साढ़े नौ पर आपके लिए पहुंचना इसलिए अनिवार्य है। आपकी चेकिंग होगी, चेकिंग के बाद आपको कक्ष में प्रवेश दिया जाएगा, इसलिए आपको अपने सेंटर तक साढ़े नौ तक पहुँच ही जाना है किसी भी कंडीशन में। और यदि आप आसपास के क्षेत्र से हैं, आपको एग्जाम देने किसी अन्य दूसरे स्थान पर जाना है, तो आप 9 बजे उस सेंटर पर पहुंच जाएं तो आपकी सुविधा के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और बड़े शहरों में जैसे कि ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल, इंदौर आदि में बहुत से सेंटर बनाए गए हैं, सागर आदि में भी, तो विद्यार्थी क्या करें, एक दिन पहले यदि अपना सेंटर देखा है तो उनके लिए और सुविधा रहेगी, क्योंकि कई कई बार विद्यार्थियों के लिए कन्फ्यूजन भी हो जाता है। एक से स्थान के दो विद्यालय कॉलेज होते हैं, बाद में उन्हें असुविधा होती है। इसलिए हमारा कहना है यदि आप इंदौर, भोपाल आदि से हैं, सागर, जबलपुर के, तो आप एक बार अपने एग्जाम सेंटर जरूर देखें ताकि आपको किसी प्रकार की असुविधा ना हो। और आप यदि आसपास के गांव से किसी शहर में एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप 9 बजे अपने उस सेंटर पर पहुंच जाएं और साढ़े नौ के बाद प्रवेश नहीं दिया जाएगा। और द्वितीय प्रश्न पत्र जो कि सवा दो पर है, तो आप डेढ़ पर वहां पर पहुंच जाएं अपने एग्जाम सेंटर पर। जो प्रथम प्रश्न पत्र है वह सामान्य अध्ययन का है, जो द्वितीय प्रश्न पत्र है वह सामान्य अभिरुचि एप्टीट्यूड का है। पहला आपका कट ऑफ वाला पेपर होगा जिसके अनुसार आपको नौकरी के लिए मतलब वेटिंग लिस्ट, लिस्ट में आपका चयन होगा। दूसरा पेपर जो है वह क्वालिफाई होगा 40 नंबर का। यदि आप राज्य वन सेवा की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों नंबर जोड़े जाएंगे, सामान्य अध्ययन के और अभिरुचि वाले एप्टीट्यूड, दोनों पेपर के नंबर जुड़ जाएंगे यदि आप राज्य वन सेवा की तैयारी कर रहे हैं तो। तो आपको इसी प्रकार से इसकी तैयारी करना है। चलिए देखते हैं अगले जो निर्देश दिए गए। प्रवेश पत्र की जांच कर लें, इसमें कोई विसंगति हो तो परीक्षा नियंत्रक मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग इंदौर को तुरंत सूचित करें। आप सर्वप्रथम 12 तारीख से एडमिट कार्ड मिलने लगे हैं। एडमिट कार्ड के लिए मुख्य रूप से आपको क्या चाहिए, तो आपको जो आपने एप्लीकेशन आईडी है वह चाहिए और आपकी डेट ऑफ बर्थ लगेगी। आप अपने पास की ऑनलाइन शॉप से उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो प्रवेश पत्र में प्रवेश पत्र में यदि किसी प्रकार की विसंगति हो तो परीक्षा नियंत्रक मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग इंदौर को तुरंत सूचित करें। परीक्षा प्रवेश पाने के लिए प्रवेश पत्र अनिवार्य रूप से साथ लें, जैसा कि हमने कहा है आप प्रवेश पत्र की एक या दो फोटोकॉपी करवा लें ताकि आपके लिए सुविधा रहेगी। प्रवेश पत्र को ले जाना अनिवार्य है। कभी-कभी आधार कार्ड भी देखा जाता है, तो यदि आप अपने साथ अपना आधार कार्ड ले जाएं तो आपके लिए ही अच्छा रहेगा। अपने प्रवेश पत्र की सुरक्षा के लिए आप स्वयं जिम्मेदार हैं तथा अभ्यर्थी प्रवेश पत्र की एक प्रति स्वयं अपने पास रखें। यदि किसी अन्य व्यक्ति द्वारा प्रवेश में परीक्षा में प्रवेश पत्र का उपयोग किया जाता है तो यह सिद्ध करने का दायित्व आपका होगा, आपने अन्य व्यक्ति की सहायता नहीं ली है। ठीक है, इस प्रकार से कृपया ध्यान रखें। परीक्षा रोजगार एवं निर्माण में प्रकाशित मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित राज्य सेवा परीक्षा 2020 के विज्ञापन क्रमांक जीरो तीन दो हज़ार बीस दिनांक अट्ठाईस बारह दो हज़ार बीस एवं राज्य वन सेवा परीक्षा 2020 के विज्ञापन क्रमांक चार दो हज़ार बीस दिनांक अट्ठाईस बारह दो हज़ार बीस के अंतर्गत संपादित की जा रही है। परीक्षा में आपकी सर्व उम्मीदवारी सर्वदा प्रावधिक है। चयन के किसी भी स्तर पर यदि यह पाया जाता है कि आपने आयोग से कोई मूलभूत जानकारी छुपाई है या अन्यथा आप अनर्ह पाए जाएंगे तो आपकी जिम्मे उम्मीदवारी समाप्त कर दी जाएगी। इसलिए किसी प्रकार की गलत जानकारी ना दें, यदि कुछ गलती हो गई हो तो उसमें सुधार कर लें। परीक्षा कक्ष में निर्धारित अनुक्रमांक पर भी बैठे, जहां आपका रोल नंबर होगा वहां आपको सीट दी जाएगी, वहां पर आप बैठेंगे। अब जो आईएमपी आता है कि ओएमआर सीट में प्रश्न पत्र के सेट के गोले को काले पेन से ध्यान से भरें। सेट का गोला ना भरने पर मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। समस्त कार्य काले डॉट पेन से ही करें। ओएमआर सीट में सही उत्तर के गोले को ही काले डॉट पेन से ही भरें। तो जो हम काले सेलो आदि के पेन होते हैं या सेल जेल के पेन होते हैं, जेल के पेन का उपयोग सकते हैं, परंतु काले रंग के पेन का उपयोग, कई अभ्यर्थी पूछ रहे थे किस रंग के पेन का उपयोग करना है, तो काले रंग के पेन का उपयोग करना आपके लिए अति आवश्यक है। काले और गोले को पर्याप्त मात्रा में भरना है, ना ही तो उसमें स्थान विशेष छोड़ना है और ना ही ओवर करना है कि हमारे जो काला रंग है वह गोले के बाहर निकल जाए। तो इस प्रकार से जैसे कि प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर बी है, तो बी को पूरा कवर करना है काले रंग के से। इस बीच में हम कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको यह भी दे दें कि आपको जो प्रारंभिक परीक्षा का सामान्य अध्ययन का एग्जाम होना है उसमें आप जितना अभी तक पढ़ चुके हैं उससे नया ना पढ़ें, क्योंकि नया पढ़ने की स्थिति में भूलने की स्थिति उत्पन्न होती है। आपने जितना वर्ष भर में पढ़ा है, इतने समय पढ़ा है, उन्हीं चीज़ों का पुराना रिवीजन करें और आत्मविश्वास बनाए रखें। कई बार असमंजस की स्थिति होती है विद्यार्थियों के मध्य, जैसे कि उन्हें लग रहा है ए और बी, तो अंतरात्मा की आवाज़ से उन्हें ए पर टिक लगा देते हैं, परंतु बाद में उन्हें कन्फ्यूजन की स्थिति होती है। तो आप अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सुने, आपने एक बार जिस चीज़ को टिक लगा दिया है उसे सुधारने का प्रयास ना करें और किसी भी प्रकार से जो वाइटनर होता है उसका प्रयोग ओएमआर सीट में ना करें। इसके बाद का जो प्रश्न ओएमआर सीट पर निर्धारित स्थान पर हस्ताक्षर अवश्य करें। ओएमआर सीट पर वाइटनर का प्रयोग पूर्णतः प्रतिबंधित है। परीक्षा में अनुशासनहीनता, यदि किसी से आप बात करते पाए जा रहे हैं एग्जाम सेंटर के अंदर, कक्ष के अंदर, या नकल करते पाए जा रहे हैं, अनुचित साधनों का प्रयोग करने पर तत्काल आपके विरुद्ध कार्यवाही हेतु परीक्षा कक्ष निष्कासित किया जाएगा। ऐसी स्थिति में आयोग द्वारा जारी विज्ञापन में दर्शित अनुशासनात्मक निर्देशों के तहत आपके विरुद्ध कार्यवाही करेगी और आपको हो सकता है तीन वर्षों के लिए निलंबित भी किया जा सकता है।
इसलिए आप किसी प्रकार से अनुशासनहीनता का परिचय ना दें। जिन विद्यार्थियों की ऑनलाइन आवेदन पत्र के अनुसार ऑनलाइन प्रवेश पत्र में उनकी फोटो तथा हस्ताक्षर स्पष्ट नहीं है या अनुपलब्ध है अथवा त्रुटिपूर्ण है, ऐसे आवेदक निम्न प्रक्रिया का अनुसरण करें। अपने ऑनलाइन प्रवेश पत्र पर बेहतर स्थान पर अपना फोटो चिपकाकर उसके नीचे अपने हस्ताक्षर करें तथा फोटो आवंटित परीक्षा केंद्राध्यक्ष से प्रमाणित कराएं। यदि किसी प्रकार की त्रुटि है आपके एडमिट कार्ड में तो आप यह प्रक्रिया अपना सकते हैं। अपनी फोटो की एक प्रति साथ ले जाएं, तो फोटो के पीछे अपना नाम, एप्लीकेशन नंबर एवं रोल नंबर अंकित जरूर करें। अपने साथ अपने आवेदन पत्र की रसीद की प्रति जो फॉर्म जमा करते समय प्राप्त हुई थी ले जाएं तथा मांगे जाने पर परीक्षा के समक्ष प्रस्तुत करें आवेदन पत्र की रसीद। इसे प्रत्येक अभ्यर्थी अपने ओएमआर सीट कक्ष के वीक्षक के हाथ में ही सौंपे, उनकी अनुमति पश्चात ही कक्ष छोड़ें। जो ओएमआर सीट है जो हमारे एग्जाम सेंटर में जिस भी टीचर की ड्यूटी होगी उसको जमा करके प्रश्न पत्र में किसी प्रकार की त्रुटि होने पर अभ्यर्थी अपनी आपत्ति प्रमाण के साथ सात दिवस की अवधि में सशुल्क आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध लिंक के माध्यम से केवल ऑनलाइन प्रस्तुत कर सकेगा। इसके पश्चात प्राप्त लिखित आवेदन किसी प्रकार का विचार न किया जाएगा, ना ही पत्राचार किया जाएगा। परीक्षा परिणाम केवल आयोग की वेबसाइट पर ही उपलब्ध होंगे, अतः परीक्षा परिणाम अन्य जानकारी हेतु मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की website W W W M P P S C nic in एवं M P S C M W W W M P P S C com पर ही देखें। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि इस साल पी एस सी की परीक्षाओं का आयोजन होना है, तो 25 जुलाई के एग्जाम के बाद नवंबर तक इसका मेंस परीक्षा भी हो जाएगी और अगस्त या सितंबर में ही इसका रिजल्ट आ जाएगा प्रारंभिक परीक्षा का। आयोग से परीक्षा संबंधित पत्र व्यवहार सूचना व्यवहार अधिकार के अंतर्गत जानकारी के लिए प्रवेश पत्र की स्वप्रमाणित प्रति संलग्न करना आवश्यक है। आयोग से किसी प्रकार का पत्र व्यवहार करते हैं तो आपको उसके साथ एडमिट कार्ड लगाना आवश्यक होगा। अभ्यर्थी द्वारा प्रवेश पत्र में किसी प्रकार का परिवर्तन अपराध की श्रेणी के अंतर्गत आएगा। इसके बाद ऐसे दिव्यांगजन विद्यार्थी जिन्हें परीक्षा में सह लेखक की आवश्यकता है अर्थात जो हैंडीकैप्ड होते हैं, विषय लेखक के सभी अभिलेखों के साथ आवंटित परीक्षा केंद्र में परीक्षा के एक दिन पूर्व केंद्र अध्यक्ष से संपर्क कर अनिवार्यता अनुमति प्राप्त कर लेवें। तदनुसार दिव्यांग अभ्यर्थी की सुविधाजनक व्यवस्था की जा सकेगी। अब इसके बाद में देखते हैं सभी सभी अभ्यर्थी अब जो अभी फिलहाल की करंट सिचुएशन चल रही है कोरोना महामारी के कारण किन किन हमें प्रमुख रूप से बचाव को रखना है, सावधानियों को रखना है, क्या क्या गलतियां नहीं करनी है, इसको ध्यान से देखते हैं। उसके पहले आपको बता दें कि आप Facebook, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, Telegram आदि पर भी ज्वाइन कर सकते हैं एवं आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। हमारी सेल चल रही है जिसमें सौ रुपये तक के नोट्स लेने पर आपको पचास रुपये तक की एक पीडीएफ बिल्कुल निःशुल्क प्रदान की जाएगी। साथ ही साथ यूनिट सेवन, एट, नाइन, टेन मुख्य परीक्षा के नोट्स भी आप परचेस कर सकते हैं। Fifty F L D test भी परचेस कर सकती हैं।
सभी अभ्यर्थी कोविड 19 महामारी के संबंध में शासन द्वारा जारी कोविड निर्देशों का अनिवार्यता पालन करेंगे। मानक स्तर का मास्क लगाकर आना है। यहाँ पर हम आपको बाद में एप्टीट्यूड टेस्ट की भी जानकारी देंगे, उसमें किस प्रकार से क्या करना है। बिना मास्क के बिना मास्क किसी भी अभ्यर्थी को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। मानक स्तर का मास्क लगाकर आना अनिवार्य है। यदि आपने रूमाल वगैरह लगाया, डिजाइनर मास्क, गमछा आदि लगाकर आने वाले अभ्यर्थियों को पात्रता नहीं रहेगी। सभी अभ्यर्थी अपने पास का पास स्वयं का पॉकेट सैनिटाइजर सौ एम एल का एवं बाटल एवं पानी की एक लीटर की पारदर्शी बाटल साथ में रख सकती हैं, अनुमति है। सभी अभ्यर्थी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए दो गज की दूरी बनाए रखेंगे। सभी अभ्यर्थी अपने मास्क को परीक्षा के दौरान मुंह एवं नाक पर लगाकर रखेंगे। बात करते समय मास्क को न हटाएं, इस बात का ध्यान रखना है। बुखार होने पर अभ्यर्थी केंद्र अध्यक्ष को सूचित करें, जिससे उनकी पृथक बैठक व्यवस्था की जा सके। कोविड संक्रमित ऐसे विद्यार्थी जिनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई हुई समस्त अभ्यर्थी अपने जिले के परीक्षा प्रभारी संबंधित परीक्षा केंद्र अध्यक्ष में अपनी आरटीपीसीआर रिपोर्ट के साथ संपर्क करें। ऐसे अभ्यर्थियों को विशेष कोविड परीक्षा केंद्र पर परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा। इसी के साथ साथ जो प्रमुख नोट है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग तथा दिव्यांगजन के अभ्यर्थियों को आवश्यक प्रपत्रों की पूर्ति कर यात्रा व्यय देयक केंद्र अध्यक्ष को अनुविभागीय अधिकारी राजस्व द्वारा जारी जाति प्रमाण पत्र जिला चिकित्सा मंडल द्वारा, मंडल द्वारा जारी दिव्यांगता प्रमाण पत्र तथा यात्रा हेतु आवश्यक टिकट जिसमें यात्रा का स्थान व किराए की राशि का स्पष्ट उल्लेख हो प्रस्तुत करने पर यात्रा भत्ते का भुगतान किया जाएगा। इसके बाद की जो महत्वपूर्ण बात है वह यह है कि जो हमारा दूसरा पेपर होता है एप्टीट्यूड का, तो एप्टीट्यूड के टेस्ट में कई बच्चों को लेकर कंफ्यूजन हो रहा है कि क्या-क्या पूछा जाता है। तो मुख्य रूप से 200 नंबर का एग्जाम होता है जिसमें 100 प्रश्न पूछे जाते हैं, किसी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। एक प्रश्न 2 नंबर का होता है। मुख्य रूप से यदि इसमें देखा जाए तो इसमें गद्य आता है, गद्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और गद्य के पश्चात जो है रीजनिंग, रीजनिंग में नंबर सीरीज आदि भी पूछ सकते हैं, जैसे बैंकिंग आदि में रीजनिंग के लिए पूछी जाती है, जैसे 2 5 इसके अगले क्रम में कौन सा नंबर आएगा, ये तो सरल स्तर का है, पर इससे कठिन स्तर के प्रश्न पूछे जाते हैं। केस स्टडी भी आपसे पूछी जाएगी निर्णय शक्ति देखने के लिए कि मान लो आपको उदाहरण दे दिया जाएगा, आप फलाने गाँव में अधिकारी के रूप में पदस्थ हैं, तो आप इस सिचुएशन में चार ऑप्शन दी जाएंगे, आप क्या करेंगे, तो इस प्रकार से आपकी तर्क शक्ति की भी जांच की जाएगी। तो इस प्रकार से यदि आप राज्य वन सेवा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एप्टीट्यूड सामान्य अभी सामान्य अध्ययन दोनों ही पेपरों में अच्छे नंबर चाहिए हैं। तो इसलिए हम आपसे कहेंगे कि आप कोविड से संबंधित समस्त प्रकार की सावधानियां रखें, अपनी तैयारी निरंतर जारी रखें, नया पढ़ने पर ध्यान न देकर जो पुराना पुराना आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करें, आत्मविश्वास बनाए रखें और अच्छे से अच्छी नींद लें पर्याप्त मात्रा में, ताकि आप किसी प्रकार की थकावट या कमजोरी महसूस ना हो। और साथ ही साथ आप हमारे नोट्स आदि के माध्यम से अपनी तैयारी कर सकते हैं, वीडियो आदि के माध्यम से भी। और जो महत्वपूर्ण निर्देश यह है कि आपको 25 तारीख को अपने एग्जाम सेंटर पर साढ़े नौ बजे तक किसी भी कंडीशन में पहुंच जाना है। 10 बजे से पहला पेपर है और सवा दो बजे से दूसरा पेपर है। तो आप कॉन्फिडेंस रहें, अपने आत्मविश्वास को बनाए रखें, आप सबका निश्चित रूप से चयन होगा।
आप इस बात से बिल्कुल एग्री हो। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे और समस्त निर्देशों का पालन करें, किसी प्रकार कोई गलती ना करें, समस्त सावधानियों को ध्यान में रखें और इसी प्रकार आप हमारे चैनल पर बने रहें। हमारे नोट्स की परचेस करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo की लिंक या हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया रहता है सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस, इस पर कॉन्टैक्ट करके भी आप हमसे नोट्स परचेस कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। Facebook, Telegram, Instagram आदि से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं।